जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। आज आप सभी के बीच में बैठे हुए हैं दो Airforce एक 2024 की परीक्षा में रैंकर्स, और ये रैंकर हैं अभिषेक, जिन्होंने Airforce की परीक्षा में सेकंड रैंक प्राप्त की है, और ये हैं अमन, जिन्होंने Airforce की परीक्षा में सिक्स्थ रैंक प्राप्त की है। तो आप सभी के बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, यूँ तो सारे टीचर्स उनका जवाब आपको क्लास में देते ही हैं, लेकिन अगर वो बातें आपको टॉपर्स के माउथ से पता लगें तो शायद आपका विश्वास और बढ़ता है। तो अमन और अभिषेक, मैं कुछ ऐसे क्वेश्चंस बस यहाँ पे लूँगा कि जो मैं कमेंट सेक्शन में बहुत ज़्यादा देखता हूँ, और मैं आशा करूँगा कि आप सभी उनको आंसर अपनी तैयारी के दौरान मिलने वाले अनुभव के आधार पर देंगे। तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आज आप रैंकर हैं, डेफिनेटली आपकी तैयारी बहुत अच्छी है, लेकिन जब आपने शुरू किया था तो क्या वाकई आपकी तैयारी इतनी ही अच्छी थी?
नहीं सर, उस टाइम तो हम परफेक्ट नहीं थे, बस धीरे धीरे उम्मीद था कि एक दिन हो जाएंगे, लेकिन उस टाइम ऐसा लगा नहीं था कि इतना आगे तक बढ़ सकते हैं।
हाँ। ओके। हाँ हाँ।
बाकी इसके बारे में मेरे भाई बताएंगे।
तो अभिषेक आप बताइए, सेकंड रैंक है आपकी।
हाँ, शुरुआत में तो हमारी भी तैयारी अच्छी नहीं थी।
हाँ।
सबसे पहले हमने सिलेबस को जाना।
हाँ।
मेरी सबसे अच्छी विषय फिजिक्स नहीं थी। मैंने सर जरविंद सर से फिजिक्स के विषय में पढ़ा, उनके कॉन्सेप्ट को क्लियर किया और अच्छे से, और मेरे नाइनटीन मार्क्स आए हैं फिजिक्स में।
हम्म। अरे वाह, बहुत बढ़िया मेरे शेर, वाह। तो आपने देखा कि देखो, मैं हमेशा भी कहता हूँ कि किसी भी बच्चे की तैयारी शुरू में बहुत अच्छी नहीं होती है। चलिए ये हो गई। अब बच्चों को ना डेफिनेटली मोटिवेशन मिलेगा कि यार अगर हम भी पढ़ने में अभी कमज़ोर हैं तो एक दिन हम भी रैंकर बन सकते हैं। लेकिन रैंकर बनने तक की एक राह होती है, तो ऐसा है नहीं कि बहुत आराम से ये राह पार हो जाएगी, ये भी हम कहेंगे। तो आपके हिसाब से हमें एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए तैयारी में क्या-क्या शामिल करना चाहिए? जैसे बहुत सारे बच्चे अनडायरेक्शनली कुछ भी पढ़े चले जाते हैं और उससे तैयारी नहीं होती है, तो आपके हिसाब से क्या वो चीज़ें हैं जो हमें शामिल करनी चाहिए अपनी तैयारी में जिससे हम निश्चित सिलेक्शन पा सकें?
जैसा कि तो भाई मेरे बता रहे थे कि सिलेबस जाना, तो सिलेबस तो जानना परफेक्ट ही है, क्योंकि उसके अकॉर्डिंग ही हमने तैयारी शुरू करेंगे और उसके हिसाब से हम सिलेबस को कवर करेंगे।
ओके, बिल्कुल, हाँ,
साथ साथ प्रैक्टिस सेट, मॉक टेस्ट, क्योंकि प्रैक्टिस सेट और मॉक टेस्ट से नए क्वेश्चंस मिलते हैं, जिससे हम लोगों को और लगता है कि नहीं, अब धीरे धीरे उम्मीद धीरे धीरे खड़ा होता है कि नहीं हम कर पाएंगे, उससे खुद पर कॉन्फिडेंस बढ़ता है।
ओके,
इसके लिए कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए प्रैक्टिस सेट और मॉक टेस्ट बहुत ज़रूरी है।
हाँ, हम्म,
और उसके साथ साथ आपको तो रिवीजन करना ही है, क्योंकि बिना रिवीजन के आप ना ही प्रैक्टिस लगा सकते हैं ना ही मॉक, क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि आप सिलेबस पूरा कर लिए तो सब जान गए।
हाँ,
रिवीजन तो बहुत महत्वपूर्ण योगदान दे रहा है उसमें अपना। और बाकी मेरे भाई हैं जो अपना शेयर करेंगे।
ओके ओके, हाँ, तो आप भी बताएं।
जैस जैसा कि भाई ने बताया कि रिवीजन रिवीजन मोस्ट इम्पोर्टेंट है। अगर तुम्हें किसी एग्जाम को क्रैक करना चाहते हो तो उसको सबसे पहले आपको रिवीजन करना पड़ेगा।
हम्म,
रिवीजन, प्रैक्टिस सेट, जो क्वेश्चन तुम पे आता नहीं उनको सर से पूछो, उनको दोबारा पढ़ो, जिससे आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे और आप एग्जाम में अच्छे नंबर पा जाएंगे।
गुड, बहुत बढ़िया। तो मैं भी हमेशा देखिए आपसे एक बात कहता हूँ कि जैसे शुरुआत में जब बच्चा तैयारी करता है ना, तो वो क्या मानता है कि एक कोर्स ले लिया, फ़ोन सामने रखा हुआ है, आठ आठ नौ नौ दस दस हम क्लास ले रहे हैं, सो जा रहे हैं, तो हमारी दस घंटे की पढ़ाई हो गई। तो मैं हमेशा ये कहता हूँ कि आप केवल क्लास लेना पढ़ाई नहीं होती है। आप मेरी बात से सहमत हैं?
Yes sir.
Yes sir, ये तो सही है।
हाँ, मैं हमेशा ये बोलता हूँ कि आपने नोट्स बना लिए, बहुत अच्छे अच्छे नोट्स बना लिए, लेकिन ये नोट्स थोड़ी ना एग्जाम में साथ लेके जाएंगे आप, साथ में क्या जाएगा? आपका रिवीजन साथ में जाएगा।
बस अपना रिवीजन।
मेरे हिसाब से आपने बहुत बढ़िया पॉइंट आउट किया कि वो रिवीजन है, और जो भी आपने पॉइंट बताए हैं मेरे हिसाब से जो भी बच्चा सेलेक्ट होता है सभी इन्हीं बातों को बताता है। चलिए, तो आप सभी ने बहुत बढ़िया बच्चों के बारे में बताया और अपनी तरफ से कुछ बताइए कि ये तो पढ़ाई की बातें हो गई, बहुत सारा सोशल दबाव भी तो बच्चे को झेलना होता है तैयारी के दौरान। तो जैसे बहुत सारे लोग डिमोटिवेट करने वाले भी मिलते हैं, कभी-कभी हम खुद भी डिमोटिवेट होना शुरू कर देते हैं कि भाई मेरे दोस्त का सिलेक्शन हो गया या फिर मेरे तो मॉक टेस्ट में नंबर नहीं आ रहे।
यस सर।
तो क्या आप कभी किसी परीक्षा में असफल हुए थे या पहली बार में सफल हो गए?
नहीं सर, मैंने इससे पहले भी छः एग्ज़ामें निकाली हुई है। ये मेरा सातवां एग्ज़ाम है जिसमें मैंने फाइनल तक पहुँचा।
छः एग्जाम।
इससे पहले मैंने छः एग्ज़ाम दी, छः एग्ज़ाम दे ही, जिसमें छः का छः मैंने निकाला।
हम्म हम्म।
रिटर्न सब में क्वालिफाई किया, जो कि मेरिट से काफ़ी ज़्यादा मार्क्स था, बट किसी किसी रीजन की वजह से मैंने उसमें सिलेक्शन नहीं ले पाया।
ओके। ओके। Okay okay.
मेरा फर्स्ट एग्ज़ाम था Airforce का ही, जो agniveer फर्स्ट आया था, उसमें मेरा इंग्लिश के स्ट्रेटजी ख़राब होने के कारण मेरा इंग्लिश में मार्क्स नहीं अच्छा आया पाया, जिसके वजह से मैंने चल गया।
हाँ हाँ।
उसके लिए मैंने बहुत मेहनत किया था, दिन रात एक करके।
हम्म।
मेरा चेहरा एकदम जंगली जैसा बन गया था।
<laughs>
फिर मैंने उसके बाद लाइब्रेरी पकड़ लिया और लाइब्रेरी पकड़ के फिर मैंने पढ़ाई कंटिन्यू किया।
हाँ।
फिर मैंने S S C G D का निकाला रिजल्ट, जो S S G D अभी, तो एस एस सी जी डी में मेरा अच्छे मार्क्स है।
Good good.
उसमें मैंने क्या किया, रनिंग से कुछ दिन पहले, मतलब दो तीन दिन पहले मैंने अपना पैर खरा के, मतलब पैर नीचे से पूरा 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 हो गया, खाली पैर मेरे दौड़ने के कारण, तो उसकी वजह से मेरा रनिंग क्वालिफाई नहीं हो पाया उसमें।
अच्छा। हम्म।
इसके कारण उसके बाद पूरा मतलब उम्मीद टूटते जा रहा था, क्योंकि कंटिन्यू जब से हम, मैं प्रॉपर पटना रहकर तैयारी किया हूँ, तो मैं जब से वहाँ गया पढ़ाई पे ही फोकस किया, जिसकी वजह से लगातार अब साल डेढ़ साल तक पढ़ते पढ़ते मन उब गया था।
हम्म। हम्म हम्म।
अब घर वालों मतलब हमको लगता था अब घर चल जाते हैं, अब पढ़ाई वढ़ाई छोड़ेंगे।
हम्म। हम्म।
फिर मेरे एक अच्छा खासा मेरे हमसे एक क्लास सीनियर जो अभी Airforce में ज्वाइन है, ट्रेनिंग उनका कंप्लीट हो गया, अभी टेट्रा कर रहे हैं दिल्ली में, उन्होंने वहाँ वो कोचिंग कराते थे पटना में ही, तो उन्होंने हमको सजेशन दिया था कि एक काम करो, तुम कोचिंग कराना शुरू करो।
ओके गुड। हम्म हम्म। ओके।
तो फिर मैंने भी कोचिंग कराना शुरू किया। तो यस सर, मैं भी वहाँ क्लास नाइन टेंथ के बच्चों को मेरा पर्सनल मतलब हिंदी, एस एस टी और संस्कृत, ये तीन सब्जेक्ट मैंने पढ़ाना शुरू किया।
अच्छा, आप तो कॉम्पिटिटर बन गए। <laughs> हम्म। गुड।
और जिसकी वजह से मैं वहाँ धीरे धीरे मतलब फैमिली जैसा रिलेट होते गया।
ओके ओके।
अब हमको मन लगने लगा, हाँ नहीं अब हम कर सकते हैं, धीरे धीरे उम्मीद आने लगा।
हाँ।
नहीं तो एक एकाएक मतलब हमेशा मेरा तबीयत खराब होते रहता था, कभी टाइफाइड हो गया, कभी डेंगू हो गया, कभी कुछ, मतलब इतना उलझ गए ना पूरे 2023 में, मतलब पूरा हालत ख़राब हो गया था, क्योंकि थोड़ा भी इच्छा अंदर से अब बचा नहीं था।
हम्म। हम्म। हम्म।
बस घर वालों के सामने हमेशा हंसते रहते, उन लोगों को पता नहीं चलना चाहिए कि हाँ हम अंदर से डिमोटिवेट हो रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म।
लेकिन धीरे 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 हम मतलब लोगों के बीच में रहने का ही मन नहीं किया, क्योंकि कोई भी दोस्त मिलता था, अरे तुम्हारा तो हो गया था, यहाँ क्या कर रहा है, ऐसे ऐसे बोलते थे दोस्त सब भी।
हाँ।
तो अब क्या वहाँ रिप्लाई कुछ नहीं दे पाते थे।
हम्म।
इसके लिए भाई मेरा तो सजेशन यही है कि डीमोटिवेट मत हो, एक कोई ना कोई अपना साधन ढूंढो जिससे आप उस माहौल में सरवाइव कर पाएँ, क्योंकि उस माहौल में आपको थोड़ा सा टिकना तो पड़ेगा, क्योंकि कंपटीशन आज दिन प्रतिदिन हाई बढ़ते जा रहा है।
हाँ। हाँ।
कटअप का देखो तो पहले क्या था अब क्या हो गया है। इसके लिए थोड़ा सा आपको टिकना पड़ेगा।
हम्म।
अगर आप टिक गए ना, कुछ ना कुछ आपको ये तो नहीं कह सकते जिसके लिए आप प्रिपेयर करो वही मिलेगा, लेकिन कोई ना कोई आपको अच्छा मिलेगा ही मिलेगा।
हम्म।
बस आपको उस, उसमें अड़ा रहना, टिका रहना पड़ेगा।
बहुत बढ़िया।
बाकी मेरे भाई बताएंगे।
हाँ, तो अभिषेक आप भी बताओ कि एक बच्चा इस फेल्योर के बार-बार सोशल दबाव को कैसे झेले?
जैसे मैंने ट्वेल्थ की तो सबसे पहले मैंने लाइब्रेरी ज्वाइन की, फिर मैंने यूट्यूब से एनडीए के लिए पढ़ाई की थी।
गुड। हम्म।
सबसे पहले मेरा एनडीए का एग्ज़ाम क्लियर हुआ था। उसके बाद मैंने दिल्ली बाल अकेडमी में एसएसबी की कोचिंग की थी।
हाँ। Good good.
उसके बाद मैं एसएसबी देने मैसूर गया था, वहाँ मेरा कॉन्फ्रेंस आउट हुआ था।
ओके.
उसके बाद जैसे ही दूसरा एग्ज़ाम मेरा Airforce का था, वो दिया, उसमें मेरे फिफ्टी टू मार्क्स थे, लेकिन उसमें मैं फिजिकल में आउट हो गया, मेरी पुशअप्स मुझ पर होल्ड नहीं हो पाया था, इसलिए।
Good. हम्म।
थर्ड एग्जाम मैंने नेवी का दिया, नेवी में मेरा फाइनल हो गया था।
ओके.
उसके बाद फोर्थ एग्ज़ाम मेरा एनडीए का फिर था, मेरा वो भी क्लियर हुआ था, लेकिन तभी मेरे पिताजी का एक्सीडेंट हो गया, उन पर करीब चार पाँच महीने मेरी पढ़ाई डिस्टर्ब हो गई।
Good. हम्म।
उसके बाद फिर मैंने अब ये वाला एनडीए का वो Airforce का एग्ज़ाम दिया था वन ट्वेंटी फोर वाला, इसमें मेरे fifty six point fifty nine point number थे।
बहुत बढ़िया।
उसके बाद मैंने अब एस एस जी डी का भी एग्ज़ाम दिया, उसमें मेरे one forty five point five marks हैं।
गुड।
तो मैं सभी से यह कहना चाहता हूँ, कभी भी अपनी कमियों को मत देखो, उन कमियों से लड़ना और लड़के अपनी परीक्षा में हासिल मतलब अपनी परीक्षा में कामयाबी हासिल करना सीखो।
हाँ, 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 बहुत बढ़िया। तो देखिए, मैं भी ऐसे ही कुछ सिमिलर बातें बताता हूँ, तो शायद कहीं ना कहीं आप दोनों ये कहना चाह रहे हैं कि सच में अगर हमें सफलता लेनी है तो कहीं ना कहीं ये समस्याएं तो आएंगी। मतलब हम समाज से उम्मीद नहीं कर सकते, सबसे उम्मीद नहीं कर सकते कि मेरे लिए वो बदल जाएं। ऐसे ही कह रहा हूँ मैं। हमें कोशिश करनी होगी कि भाई खुद को उन चीज़ों में ढालते रहें और मतलब ये तो सबको झेलना ही है, ओवरऑल यही है ना। कोई भी शायद सक्सेसफुल बच्चा ऐसा होगा नहीं कि जिसने इनको ना झेला हो। मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि मैं जैसे आपसे मिला हूँ, बहुत सारे ऐसे ही रैंकर्स से मिला हूँ, सफल बच्चों से मिला हूँ, तो सबकी कहानी में ज़रूर ऐसा कुछ ना कुछ रहता है। मैंने पता है कभी ये नहीं सुना कि किसी ने पहली बार परीक्षा दी हो और बहुत आराम आराम से वो सफल हो गया हो। जैसे आपकी जर्नी, आप तो बता रहे हैं कितने सारे एग्जाम क्वालिफाई किए, आपने भी कितने सारे एग्जाम क्वालिफाई किए। और मेरा मानना कहीं ना कहीं ये भी है कि जब हम लगातार फेल हो रहे होते हैं तो फिर हमें घबराना नहीं है।
फेल होने का मतलब एक स्टेज निकाल ली, दूसरी स्टेज निकाल ली, तीसरी नहीं निकल रही है, तो इसका मतलब आप दावेदार हैं और पता नहीं कब आपका सिलेक्शन हो जाए। तो अच्छा एक बात बताइए, जैसे आप सब लोग एग्जाम दे के आए थे या एग्जाम दे रहे थे, तो आपको कुछ ऐसा अनुमान था कि यार मेरे इतने अच्छे नंबर आ सकते हैं या मेरी ये रैंक आ सकती है?
नहीं, एक कॉन्फिडेंस हो जाता है जब एग्जाम हॉल से निकलते हैं तो लगता है उस दिन कि हाँ मतलब इसमें मेरा सिलेक्शन हो सकता है, बस सिलेक्शन का बस लगता नहीं, रैंक का तो नहीं पता था, लेकिन इतना जब मतलब मार्क्स देख के लगा कि हाँ टॉप हंड्रेड के बीच आ जाएंगे।
सिलेक्शन का तो ठीक है, लेकिन रैंक का पता था कुछ? मार्क्स मार्क्स से पहले जब आप एग्जाम दे के निकले तो रैंक का पता था कुछ कि हाँ भाई मेरी रैंक आ सकती है?
जब नहीं नहीं उतना नहीं पता, बस इतना उम्मीद था सिलेक्शन हो जाएगा, बस उम्मीद था।
<laughs> हम्म और आप क्या कहेंगे?
इतना ही सर मुझे उम्मीद था कि जैसे एग्जाम से बाहर निकले थे तो हमें भी यही था कि सिलेक्शन हो जाएगा, पर इतना था कि रैंक मेरी सेकंड आ जाएगी, इतना कॉन्फिडेंस नहीं था हमें तो।
हाँ, मैं हमेशा यही बात कहता हूँ कि, और सच में आपको तो खैर ये कॉन्फिडेंस इसलिए भी आया होगा सेलेक्ट होने वाला कि आपके क्वेश्चन सही होते जा रहे होंगे। कई बार हमारा जब सिलेक्शन भी होने वाला होता है तब भी हमें नहीं पता होता है। तो कहने का मतलब है कि एग्जाम देते रहिए, घबराना है नहीं बिल्कुल भी, धीरे धीरे इंप्रूवमेंट होती रहेगी। सभी का वही तरीका है, आप रैंकर्स से सुन रहे हैं, हम तो बहुत सारे बच्चों से सुनते हैं, सभी का सिलेक्शन लेने का सिर्फ एक तरीका है, सारी चीज़ों को फॉलो करिए, जो भी मानसिक सामाजिक जो भी दबाव है उसको झेलते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, निश्चित तौर पर आप सफल हो जाएंगे। अच्छा, तो क्या जब हम सेलेक्ट हो जाते हैं तो ये मानसिक दबाव बना रहता है क्या? हम मेंटली प्रेशर में होते हैं?
नहीं सर, सेलेक्ट होने के बाद तो सबके मन में एकदम नहीं होता है, हम लोग भोजपुरी में मेहमान वर्ड बोलता है लोग, तो मेहमान बन जाते हैं हम लोग।
नहीं। हाँ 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 बिल्कुल।
सब जहाँ जाएगा वहाँ मतलब इतना कद्र होगा ना, इतना इज्जत, इतना कद्र, मतलब बोलता है लोग कि देखो कौन आ गया।
अच्छा, एक क्वेश्चन है मेरा आपसे कि आप सेलेक्ट हो गए, तो सेलेक्ट होने के बाद क्या आपको, आप जब संघर्ष करते थे और आपको समस्याएं होती थी, क्या वाकई वो अब याद आती हैं?
ज़रूर याद आती है सर, वो संघर्ष का समस्या है, कभी कोई नहीं भूल सकता है सर, क्योंकि वो कुछ ऐसे पल होते हैं जो कि हम ही को पता होता है, हम कितना भी दूसरों को बता दें बस वो सुन सकता है, लेकिन उसको महसूस नहीं कर सकता है रियल में।
हाँ, गुड। लेकिन उस समय पे जो परेशानी होती होगी वैसी अब कुछ भी नहीं है।
नहीं अभी तो नहीं है, लेकिन वो दिन याद आती है तो फिर लगता है नहीं भाई अब वो दिन ना आए।
हाँ। हाँ, मेरे कहने का मतलब ये है ओवरऑल कि जब हम संघर्ष के दौरान में परेशानियां महसूस करते हैं और हमारा सिलेक्शन हो जाए तो फिर वो हमारे लिए मैटर नहीं करती है कि भाई वो बुरा वक्त था, याद सबक देने वाला वक्त था, चला गया, निकल गया।
नहीं।
यही कहना चाहते होंगे आप?
यस सर, मतलब लगता है कि हाँ चलो टल गया बस।
हम्म, बस बस बस। चलो तो भाई आप सभी जितने भी इस वीडियो को देख रहे होंगे तो आप उस वक्त में अभी जी रहे हैं जिनको इन्होंने जिया है। मैं निश्चित तौर पर कह सकता हूं कि आप मेहनत करते रहिए, लगे रहिए, एक दिन आप भी यहाँ बैठकर अपने बस उस वक्त को इस मुस्कुराहट के साथ सिर्फ याद कर रहे होंगे कि हाँ वो एक बुरा वक्त था, निकल गया। ऐसा मेरा आप सभी से वादा है। लगे रहिए, करते रहिए, फिर मिलते हैं। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।